Hey guys welcome back. तो आज के वीडियो के अंदर हम Binance Megadrop के बारे में बात करने वाले हैं। Binance Megadrop है क्या? तो Binance Megadrop basically Binance की तरफ से एक नया फीचर है जहां पर अगर आप Binance को यूज करते हैं तो आप फ्री में यहां पर नए एयर ड्रॉप्स को क्लेम कर सकते हैं। तो यूजली अगर आप देखेंगे crypto में एयर ड्रॉप्स क्लेम करने की पॉसिबिलिटी टाइम टू टाइम आती रहती है, लेकिन उसमें आपको नॉर्मली अपना मेटामास्क या दूसरे वॉलेट्स को यूज करना पड़ता है। एट टाइम्स आपको दूसरे लिंक्स के ऊपर क्लिक करना पड़ता है। कई बार एयर ड्रॉप्स अच्छे होते हैं, लेकिन कई बार airdrops disguise as a phishing scam भी सामने निकल के आते हैं, तो रिस्क एक बन जाता है। तो ये Binance की तरफ से इनिशिएटिव है कि जहां पर वो नए प्रोजेक्ट्स के अंदर इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं, तो अगर उनके एयर ड्रॉप आने वाले हैं तो वही एयर ड्रॉप इजीली Binance के यूजर्स ऐप के थ्रू यहां पर एक्सेस कर पाए। अब कैसे इसको करना है, क्योंकि ये काफी अच्छी अपॉर्चुनिटी है, मतलब आप इसके अंदर पार्टिसिपेट कर सकते हो आराम से। यहाँ पर थोड़ी ट्रांजैक्शन फी वगैरह लगती है टास्क वगैरह करने के लिए, लेकिन एक अच्छी अपॉर्चुनिटी बन जाती है। एंड एक ये भी हो जाता है कि Binance के थ्रू पार्टिसिपेट कर रहे हो तो पॉसिबली ये टोकन भी जो है कहीं ना कहीं आगे जाके आएगा और Binance पे लिस्ट हो जाएगा। तो अगर आपने एयर ड्रॉप्स के अंदर पार्टिसिपेट करना नहीं स्टार्ट किया है तो ये Binance के थ्रू भी एक काफी अच्छा ऑप्शन आपके लिए बन जाता है। तो आज के वीडियो में we'll be talking about and अभी रिसेंटली Binance ने अपने मेगा ड्रॉप के अंदर BounceBit project के टोकन का टास्क जो है वो चालू किया, जिसके अंदर आप टास्क पे पार्टिसिपेट कर सकते हो, फ्री में इस टोकन को अर्न कर सकते हो। तो we'll go through it कि कैसे आप यहाँ पर पूरे इस प्रोसेस को कर सकते हो, कैसे टास्क करने हैं, सारी चीजें जो है आज के वीडियो के अंदर हम कवर करेंगे। लेकिन आगे बढ़े उससे पहले we would like to disclose Crypto India partner है Binance के साथ, एंड ऐसे पार्टनर्स काफी इंपॉर्टेंट रहते हैं for our channel to keep it running. So we would like to thank Binance for this partnership again. तो सबसे पहले यहाँ पर हम बात करते हैं कि Binance के थ्रू कैसे फ्री में आप एयर ड्रॉप को अर्न कर सकते हो। तो उसके लिए आपके पास Binance के ऊपर अकाउंट होना जरूरी है। अगर आपका Binance के ऊपर करंटली अकाउंट नहीं है तो हमारा रेफरल लिंक जो आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, उसको यूज करके आप अपना नया अकाउंट बना सकते हो और उसमें भी आपको नया अकाउंट बनाने में काफी फीस बेनिफिट जो है वो मिलेगा। तो आप अकाउंट क्रिएट कर सकते हैं। और एक बार आपका Binance के ऊपर अकाउंट क्रिएट हो जाता है तो ये कंपलसरी है कि अपने अकाउंट के ऊपर आप केवाईसी करें। तो वो केवाईसी एक बार आप कर लीजिएगा, केवाईसी वेरीफाइड आपका अकाउंट हो जाएगा, उसके बाद आप यहां पर पार्टिसिपेट कर सकते हैं इस Binance Megadrop के अंदर। अब आगे बढ़े इससे पहले कुछ इंपॉर्टेंट चीजें हैं, क्योंकि जैसे नॉर्मली अगर आप एयर ड्रॉप के अंदर पार्टिसिपेट करते हैं आउटसाइड Binance, तो जैसे आप वॉलेट्स को यूज करते हैं मेटामास्क या ट्रस्ट वॉलेट या दूसरे वॉलेट। अब Binance के अंदर इनका खुद का web three wallet है जिसको हम यहाँ पर यूज करेंगे, जिसके थ्रू आप ये टास्क के अंदर पार्टिसिपेट कर सकते हैं, सारी चीजें कर सकते हैं। अब ये Binance web 3 wallet है क्या, किस तरह से यूज करना है, इसको लेके हमने ऑलरेडी एक डिटेल्ड वीडियो बना रखा है, तो उस वीडियो को आप डेफिनेटली एक बार पहले चेकआउट कर लेना टू अंडरस्टैंड कि आपका एक बार अकाउंट बन गया तो कैसे आप अपना Binance का web 3 wallet सेटअप करें। बहुत आसान है, सिंपल एकदम लैंग्वेज में आपको समझा रखा है, कुछ मिनट लगेंगे, फटाफट सेटअप हो जाएगा। तो उस वीडियो को डेफिनेटली आप एक बार चेकआउट कर लेना। तो मेक श्योर Binance पे आपका अकाउंट हो, वो केवाईसी वेरीफाइड हो, साथ में आपका web 3 wallet जो है वो आपने यहाँ पर एक्टिवेट कर लिया अपने Binance के ऊपर, जो आप वीडियो को देख के यहाँ पर कर सकते हैं। तो ये तीनों चीजें प्रिपेयर करनी यहाँ पर जरूरी है।
अब एक बार आपका अकाउंट बन गया, केवाईसी हो गया, web 3 wallet भी आपका यहाँ पर एनेबल हो गया, तो यहाँ पर हम बात करते हैं अब कैसे आप Binance Megadrop के अंदर पार्टिसिपेट कर सकते हैं। अब I know कुछ लोगों का क्वेश्चन यहाँ पर ये होगा कि अगर हम Binance एप्लीकेशन को एक्सेस नहीं कर पा रहे तो हम किस तरह से इस एयर ड्रॉप के अंदर पार्टिसिपेट करें। तो don't worry, उसको लेके भी Solution मैं आपसे वीडियो के बाद में यहाँ पर शेयर करूंगा। लेकिन एक बार आप यहाँ पर जो अपना अकाउंट है वो आपने क्रिएट कर लिया, केवाईसी यहाँ पर कर लिया, उसके बाद यहाँ पर आपको अपने फोन पे जाना है और Binance की एप्लीकेशन को ओपन करना है। अब ये जब एप्लीकेशन ओपन हो गई है तो आपको यहाँ पर टॉप लेफ्ट में Binance के आइकन पे क्लिक करना है। तो नीचे आप देख सकते हो यहाँ पर मेगा ड्रॉप आपको दिखेगा। अगर नहीं दिख रहा है तो कोई बात नहीं, मोर सर्विसेज पे क्लिक करिए और यहाँ पर आप सर्च कर सकते हैं मेगा ड्रॉप, तो यहाँ पर भी आपको ये शो कर जाएगा। इस पे क्लिक किया तो आप देख सकते हैं करंटली बाउंस बेट का मेगा ड्रॉप यहाँ पर चालू है, जहां पर ट्वेंटी सिक्स्थ ऑफ अप्रैल को ये स्टार्ट हुआ और ये एंड हो जाएगा थर्टीन्थ ऑफ मई को, जहां पर ये टोकन डिस्ट्रीब्यूट करेंगे बेस्ड ऑन कितना स्कोर आपने यहाँ पर अर्न किया, और थर्टीन्थ ऑफ मई को ही यहाँ पर इस टोकन की ट्रेडिंग भी स्टार्ट हो जाएगी। अब नीचे अगर हम मूव करेंगे तो देख सकते हैं आप रिवॉर्ड इन्फो, आपका कितना स्कोर है, कितना आपने यहाँ पर स्कोर को अर्न किया, जितना अर्न करेंगे उतना ही टोकन आप यहाँ पर जीत सकते हैं। उसके नीचे अगर आप देखेंगे लॉक BNB है, तो इसके ऊपर हम अभी बात करेंगे, लेकिन उससे और नीचे मूव करते हैं तो आप देख सकते हैं कंप्लीट web 3 क्वेस्ट। तो यहीं पर आपके लिए क्वेस्ट आएंगे जो आपको कंप्लीट करने होंगे यहाँ पर और स्कोर को अर्न करने के लिए और टोकन्स को पाने के लिए, ठीक है। तो ये अर्न पॉइंट्स को हम देखेंगे, लेकिन उससे पहले हम देखते हैं यहाँ पर लॉक BNB ये क्या चीज़ है। तो Binance ने बेसिकली किया है कि अगर आपको इस मेगा ड्रॉप में पार्टिसिपेट करना है तो आप नॉर्मल टास्क करके तो अर्न पॉइंट्स कर सकते हैं, जैसे नीचे यहाँ पर ये दिख रहा है। लेकिन अगर आप एडिशनल स्कोर को और अर्न करना चाहते हैं तो आपके पास यहाँ पर ऑप्शन है कि अगर आपके पास BNB, आप BNB को स्टेक कर सकते हैं यहाँ पर, और स्टेक करके बदले में आपको यहाँ पर एडिशनल स्कोर मिलेगा। जैसे 120 डेज पे 130 स्कोर, 90 पे 120, तो आप देख सकते हैं। तो जैसे अगर मैं यहाँ पर इसके ऊपर क्लिक करूंगा तो मैंने ऑलरेडी यहाँ पर कुछ BNB lock कर रखे हैं, तो सब्सक्राइब मोर पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप ऑप्शन देख सकते हैं, यहाँ पर 15 डेज, 30 डेज। तो जैसे मैंने 30 डेज का 1 BNB यहाँ पर कर रखा है, तो ये आपको इंटरेस्ट भी मिलेगा, इसके ऊपर यील्ड भी मिलती रहेगी एंड साथ में आप एडिशनल स्कोर भी अर्न कर सकते हो। तो अगर आप करना चाहें कर सकते हैं, लेकिन ये टोटली ऑप्शनल है, ये कंपलसरी बिल्कुल भी यहाँ पर नहीं है, ठीक है। बस एडिशनल पॉइंट्स आपको यहाँ पर मिल जाएंगे। अब नीचे अगर हम यहाँ पर आते हैं तो कंप्लीट web 3 क्वेस्ट, क्वेस्ट को कैसे पूरा करना है, तो यहाँ पर हम देख सकते हैं अर्न पॉइंट्स के ऊपर क्लिक करते हैं तो अर्न पॉइंट्स पे यहाँ पर बाउंस बिट के अंदर करंटली ये टास्क है कि आपके पास यहाँ पर 0.000111 btc होने चाहिए, मतलब आप साढ़े पाँच सौ छह सौ रुपए की btc मान लीजिए, वो आपके पास होने चाहिए जो आपको यहाँ पर टास्क के अंदर यूज करने के लिए काम आएंगे। एंड साथ में क्योंकि हम यहाँ पर Binance का web 3 wallet use कर रहे हैं, BEP20 chain होगी, तो थोड़े से BNB भी होने चाहिए ट्रांजैक्शन फी के लिए, ठीक है। तो इसको हम पूरा कंप्लीट करेंगे, यहाँ पर स्टार्ट आउट करेंगे, लेकिन उससे पहले हमारे पास Binance का जो web 3 wallet है उसके ऊपर भी तो बैलेंस होना चाहिए, तभी तो ट्रांजैक्शन होगा। तो उसके लिए हम क्रॉस करते हैं और पीछे यहाँ पर जाते हैं एक बार हम बैक आ गए तो हम यहाँ पर वॉलेट्स के ऊपर क्लिक करेंगे। अब हमारे यहाँ पर web 3 wallet के ऊपर जाएंगे। मेक श्योर करना आपका जो Binance का अकाउंट है वहां पर आपने कुछ पाँच दस डॉलर के BNB अगर बाय कर रखे हैं तो वो रख लेना, और कम से कम आप दस डॉलर के आपकी जो btc है वो आप रख लेना बाय करके स्पॉट वॉलेट के अंदर। अब यहाँ पर हम बात करेंगे स्पॉट वॉलेट पे तो आपने बाय करके रख लिया, web 3 wallet पे कैसे उनको मूव करना है। तो उसके बाद हम यहाँ पर ट्रांसफर के ऊपर क्लिक करेंगे। तो सबसे पहले हम यहाँ पर BNB को ट्रांसफर करेंगे जो गैस फी के लिए यहाँ पर यूज में आएगी। तो आप देख सकते हैं Binance स्पॉट वॉलेट टॉप पे आएगा, नीचे आपका जो ये वॉलेट है ऑलरेडी सेलेक्ट हो रखा है, कॉइन यहाँ पर BNB आ गया, साथ में BNB की BEP20 chain हमने यहाँ पर सेलेक्ट कर रखी है। ट्रांसफर के ऊपर हम क्लिक करेंगे, यहाँ पर पूरा सब कुछ डिटेल्स पूरी की पूरी यहाँ पर आ गई और यहाँ पर हम डाल सकते हैं जितने भी अमाउंट के आपको BNB जो है वो ट्रांसफर करने हैं वो आप करंटली यहाँ पर डाल सकते हैं और फिर विड्रॉ के ऊपर आप क्लिक कर सकते हैं तो वो ऑटोमेटिकली विड्रॉ यहाँ पर हो जाएंगे। मैं नहीं करूंगा क्योंकि ऑलरेडी मेरे वॉलेट के अंदर BNB है। लेकिन अब नेक्स्ट हम यहाँ पर btc जो है उसको ट्रांसफर करेंगे web 3 wallet के अंदर। तो एक बार BNB transfer हो गया यहाँ पर, अब btc को ट्रांसफर करने के लिए हम ट्रांसफर पे क्लिक करेंगे और यहाँ पर हम सेलेक्ट करेंगे bitcoin btc, btc यहाँ पर आ गया। अब नेक्स्ट नेटवर्क जो है ये इंपॉर्टेंट है, नेटवर्क bitcoin मत रखिएगा यहाँ पर। यहाँ पर हमको Binance का BEP20 select करना है तो ये हमने यहाँ पर सेलेक्ट कर लिया और उसके बाद ट्रांसफर के ऊपर हम क्लिक करेंगे। नेक्स्ट नीचे यहाँ पर हम आएंगे तो यहाँ पर हमको जो अमाउंट चाहिए वो बेसिकली इस टास्क के अंदर पार्टिसिपेट करने के लिए कितना था, zero point zero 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 one one one. तो हम यहाँ पर zero point zero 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 two कर देते हैं यहाँ पर और उसको हम यहाँ पर विड्रॉ कर देते हैं। नीचे आप देख सकते हैं अमाउंट जो रिसीव यहाँ पर होगा तो विड्रॉ के ऊपर मैंने क्लिक कर दिया एंड ये पूरी डिटेल्स यहाँ पर आ गई, हमने कंफर्म कर दिया। दस डॉलर के btc जो है मैंने यहाँ पर ट्रांसफर कर दिए। अब ये कुछ टाइम लेगा यहाँ पर ट्रांसफर होने के लिए। तो अभी करंटली ट्रांसफर जो है वो प्रोसेस हो रहा है, लेकिन ऑलरेडी अगर आप देखेंगे मैंने पहले भी ट्रांसफर करके रखे हुए हैं। तो यहाँ पर जो मैंने btc transfer किए हैं क्योंकि वो BEP20 में ट्रांसफर हुए चेन के ऊपर, तो इसलिए वो BTCB में यहाँ पर आप देख सकते हैं ऑलरेडी दिख रहे हैं टेन डॉलर्स के ये पहले जो मैंने ट्रांसफर कर रखे थे। तो एक बार हमारे पास BNB आ गए यहाँ पर छब्बीस डॉलर के हैं, btc भी है यहाँ पर टेन डॉलर्स के। तो अब हमारे पास बैलेंस हो गया हमारे Binance की web 3 wallet के अंदर इस टास्क के अंदर पार्टिसिपेट करने के लिए। तो अब हम यहाँ पर फिर से एक्सचेंज के ऊपर क्लिक करेंगे। एक्सचेंज पे क्लिक करने के बाद हम होम पे आएंगे। उसके बाद यहाँ पर हम आइकन पे क्लिक करके हमको मेगा ड्रॉप पे जाना है, तो मैंने मेगा ड्रॉप के ऊपर यहाँ पर क्लिक कर दिया। अब नीचे मैं यहाँ पर आऊंगा और यहाँ पर ये कंप्लीट web 3 quest ये हमको कंप्लीट करना है। तो यहाँ पर अर्न पॉइंट्स के ऊपर मैं क्लिक करूंगा। क्लिक करने के बाद पूरी डिटेल्स है आप यहाँ पर पढ़ सकते हैं। अब मैं यहाँ पर स्टार्ट नाउ के ऊपर क्लिक करूंगा। उसके बाद यहाँ पर मैसेज पॉपअप होगा कि आप टास्क पूरा कर लेते हैं तो वेरीफाई नाउ के ऊपर क्लिक करना है, जो हम आगे करेंगे। तो I will show you how to do it. तो ओके पे हम अभी करंटली क्लिक कर देते हैं। अब यहाँ पर बाउंस बिट का मेगा ड्रॉप का पेज ओपन हो चुका है। यहाँ पर आप देख सकते हैं deposit zero point zero zero one B T C B to finish the quest. तो हम यहाँ पर डिपॉजिट के ऊपर क्लिक करेंगे और ये कनेक्ट वॉलेट जो है इसके ऊपर क्लिक कर देते हैं। यहाँ पर लिखा हुआ है web 3 wallet, तो हमने यहाँ पर सेलेक्ट कर लिया है। अब यहाँ पर हमको अप्रूव के ऊपर क्लिक करना पड़ेगा। तो यहाँ पर ट्रांजेक्शन जो है वो करंटली अप्रूव हो रहा है। अब देख सकते हैं जैसा मैंने बोला था BNB भी थोड़ा रखना क्योंकि ट्रांजैक्शन फी लगेगी BEP20 की यहाँ पर, तो नीचे दिख रहा है यहाँ पर 0.03 डॉलर्स का BNB यहाँ पर कटेगा। तो हम यहाँ पर कंफर्म के ऊपर क्लिक करेंगे।
उसके बाद यहाँ पर ये वेरिफिकेशन हो रहा है तो ये वेरिफिकेशन कर लेते हैं। उसके बाद नेक्स्ट मैसेज आएगा यहाँ पर कॉन्ट्रैक्ट इंट्रैक्शन का, तो इसकी भी ट्रांजैक्शन फी लगेगी 0.10 डॉलर्स की इन बीएनबी, तो उसको भी हम यहाँ पर कंफर्म करेंगे और फिर से वेरीफाई करेंगे। अब ट्रांजैक्शन यहाँ पर सबमिट हो रहा है। अब ट्रांजैक्शन यहाँ पर सक्सेसफुल हो गया, तो नेक्स्ट मैं यहाँ पर कंटिन्यू के ऊपर क्लिक करूंगा और यहाँ पर अब जो टास्क है वो हमारा पूरा हो चुका है। तो अब यहाँ पर मैंने क्रॉस पे क्लिक किया, अब हम बैक पे यहाँ पर आ गए। तो अब नेक्स्ट, क्योंकि मैंने ये ट्रांजैक्शन कर लिया, तो अब मेरे को यहाँ पर वेरीफाई के ऊपर क्लिक करना है, तो मैं वेरीफाई के ऊपर क्लिक करूंगा। तो वेरीफाई में ये चेक कर लेगा कि हाँ मैंने जो टास्क था वो पूरा कंप्लीट कर लिया और अब मेरा टास्क कंप्लीट यहाँ पर हो चुका है। मैं ओके पे क्लिक कर देता हूँ। तो ये पूरा जो मेरा एक टास्क था ये मैंने करंटली यहाँ पर कंप्लीट कर लिया है। अब यहाँ पर हम मेगा ड्रॉप में जाके देखते हैं हमारे पास पॉइंट्स कितने हैं। तो आप देख सकते हो करंटली मेरा जो स्कोर है वो थाउजेंड पॉइंट्स का यहाँ पर हो गया है। तो वो इसलिए भी है क्योंकि मैंने बी एन बी स्टेक कर रखे हैं और साथ में ये टास्क पूरा किया है। तो ऐसे ही यहाँ पर अब और भी जैसे जैसे टास्क आते रहेंगे, ये थर्टीन्थ ऑफ मे से पहले वो सारे टास्क मैं रोज जाके यहाँ पर चेक करता रहूंगा और वो टास्क कंप्लीट करता रहूंगा और जितने स्कोर हो सकता है उतना मैं कलेक्ट करने की कोशिश करूंगा। जितना ज्यादा मेरा यहाँ पर स्कोर, उतने ज्यादा मेरे पास पॉसिबिलिटी रहेगी यहाँ पर बाउंसबिट के टोकन फ्री में अर्न करने के लिए। और ऐसी और भी एयर ड्रॉप जो है बाउंसबिट को छोड़ के आने वाले टाइम पे इस वॉलेट के अंदर आएंगे, तो डेफिनेटली काफी अच्छी अपॉर्चुनिटी बन जाती है यहाँ पर अर्न करने के लिए। तो I hope अब आपको क्लियर हो गया होगा कैसे आप Binance के मेगा ड्रॉप के अंदर पार्टिसिपेट कर सकते हैं। अब नेक्स्ट यहाँ पर मूविंग ऑन बात करते हैं ऐसे लोग जो करंटली Binance के एप्लीकेशन को एक्सेस नहीं कर पा रहे हैं, वॉलेट को नहीं एक्सेस कर पा रहे हैं, वो अगर ये बाउंसबिट के एयर ड्रॉप के अंदर पार्टिसिपेट करना चाहते हैं तो वो कैसे करें, तो उसके लिए भी यहाँ पर Solution है। उसका Solution ये है कि आपको डायरेक्टली यहाँ पर बाउंसबिट की वेबसाइट के ऊपर जाना पड़ेगा और यहाँ पर आप दूसरे वॉलेट को यूज कर सकते हैं। जैसे अगर आपका मेटामास्क का वॉलेट है उसको आप यूज कर सकते हैं। तो इसकी भी वेबसाइट का लिंक जो है मैं नीचे डाल दूंगा bouncebit.io, और यहाँ पर आप लॉन्च ऐप के ऊपर क्लिक करेंगे। लॉन्च ऐप में क्लिक करेंगे तो सेम ही चीज यहाँ पर आपको दिख जाएगी, जहां पर आप अपने वॉलेट जो है उसको बेसिकली यहाँ पर कनेक्ट कर सकते हैं और कनेक्ट करने के बाद वो जो ट्रांजैक्शन है वो पूरे कर सकते हैं। जैसे आप देखेंगे यहाँ पर एयर ड्रॉप जो है, एयर ड्रॉप के अंदर टास्क लिखे हुए हैं, तो यहाँ पर आपको मेटामास्क वॉलेट जो है वो अपना मेटामास्क वॉलेट यहाँ पर कनेक्ट करना होगा और वही चीज सेम चीज करनी होगी। यहाँ पर आपका btc भी जो है वो डिपॉजिट करने होंगे, बीएनबी होने चाहिए ट्रांजैक्शन के लिए, एंड उसके थ्रू आप यहाँ से अपने टास्क कंप्लीट कर सकते हैं। और फिर जो टोकन यहाँ पर बाद में एयर ड्रॉप होंगे वो आपके मेटामास्क वॉलेट के अंदर ही ऑटोमेटिकली यहाँ पर आ जाएंगे। तो ये अगर आप Binance वॉलेट को एक्सेस नहीं कर पा रहे हैं तो इसके थ्रू भी आप यहाँ पर एक्सेस कर सकते हैं और इस एयर ड्रॉप के अंदर पार्टिसिपेट कर सकते हैं। तो ये तो ओवरऑल एयर ड्रॉप की बात हो गई, लेकिन अब बाउंसबिट प्रोजेक्ट के बारे में भी थोड़ा सा बात कर लेते हैं कि ये प्रोजेक्ट बेसिकली है क्या। तो बाउंसबिट अगर आप देखेंगे bitcoin को लेके एक रीस्टेकिंग चेन है, जहां पर अगर आपको bitcoin को लेके रीस्टेकिंग करना है तो वो सारी चीजें ये एनेबल करेंगे, जहां पर ये सी फाई और डी फाई का मिक्स लेके इन सारी चीजों को इंट्रोड्यूस कर रहे हैं, जहां पर you can see currently है। Binance लैब्स को भी अगर आप देखेंगे तो वो भी इन्वेस्टेड है यहाँ पर बाउंसबिट के ऊपर, और इनफैक्ट इनका यहाँ पर जो ये पूरा प्लेटफॉर्म यूज भी कर रहे हैं, जो सर्विसेज भी देने वाले, उसके अंदर आप देख सकते हैं ये रेगुलेटेड कस्टोडियल सर्विसेज सेफू की यूज करें। सेफू अगर आपको नहीं पता है तो Binance का आ, ये कस्टोडियल सर्विस थी जो बाद में इन्होंने अलग से एक सेपरेट एंटिटी यहाँ पर बना दी है, एंड साथ में main net digital and fire block है। तो इसी को लेके अगर आपको bitcoin को लेके स्टेक करना है, यील्ड वगैरह अर्न करना है, तो उसी को लेके इन्होंने इस प्रोटोकॉल को यहाँ पर लॉन्च किया। अब अगर हम इनकी Token supply की बात करेंगे तो इनकी Token supply 2.1 बिलियन है। इनिशियली जब ये टोकन लॉन्च होगा तो वहाँ पर अराउंड 409 मिलियन के अराउंड यहाँ पर सर्कुलेटिंग सप्लाई यहाँ पर आएगी जब Binance के ऊपर वो लिस्ट होगा। Binance का मेगा एयर ड्रॉप जो है वहाँ पर अराउंड 168 मिलियन टोकन 8% सप्लाई जो है वो यहाँ पर डिस्ट्रीब्यूट करेंगे। तो ये जो लोग टास्क करेंगे उनको यहाँ पर डिस्ट्रीब्यूट होंगे। Token distribution की अगर हम बात करेंगे तो वो भी आप स्क्रीन के ऊपर देख सकते हैं। तो गाइस ये हो गया overall video Binance mega drop के ऊपर। आई होप इस वीडियो को देखने के बाद आपको क्लियर हो गया होगा किस तरह से आप Binance के ऊपर यहाँ पर मेगा एयर ड्रॉप के अंदर पार्टिसिपेट कर सकते हैं। प्लीज नोट, यहाँ पर अगर आपको Binance के थ्रू पार्टिसिपेट करना है तो आपके पास Binance का web three wallet होना चाहिए। उसके ऊपर हमने ऑलरेडी एक डिटेल वीडियो बना रखा है, थोड़ा सा भी कंफ्यूजन है तो उस वीडियो को देख लेना, सब कुछ एकदम क्लियर हो जाएगा। एंड उसके बाद इस वीडियो में जो हमने स्टेप्स बता रखे हैं वही स्टेप्स आपको फॉलो करने हैं और आप इजीली यहाँ पर जो टास्क है उनको पूरा कंप्लीट यहाँ पर कर सकते हैं। Binance Megadrop पे डेफिनेटली कीप एन आई, क्योंकि यहाँ पर बाउंसबिट तो पहला प्रोजेक्ट है, आने वाले टाइम पे और भी प्रोजेक्ट्स यहाँ पर आते रहेंगे और बाउंसबिट के भी टास्क आएंगे तो उनको भी आप कंप्लीट यहाँ पर करते रहना। और काफी अच्छा तरीका भी बन जाता है ऐसे एयर ड्रॉप में पार्टिसिपेट करना जो पता है कि भाई Binance या बड़े एक्सचेंजेस पे लिस्ट यहाँ पर होने वाले हैं, तो उसके अंदर पार्टिसिपेट आप कर सकते हैं। Binance पे एक्सेस नहीं कर पा रहे हैं और फिर भी अगर आपको बाउंसबिट में एयर ड्रॉप में पार्टिसिपेट करना है तो उसका भी मैंने आपको ऑप्शन बता दिया किस तरह से आप पार्टिसिपेट कर सकते हैं बिना Binance wallet के, तो वो भी आप चाहे तो यहाँ पर एक्सप्लोर कर सकते हैं। तो गाइज आई होप आज का वीडियो आपके लिए यूजफुल रहा। अगर यूजफुल रहा तो डू लाइक, डू सब्सक्राइब. बाकी जो भी आपके व्यू पॉइंट्स हैं आप नीचे कमेंट्स में जरूर डाल दीजिएगा। बाकी मिलेंगे हम नेक्स्ट वीडियो के अंदर, तब तक के लिए bye and take care, see you guys, bye bye.